अब एक बार फिर से कंगना ने ट्वीट कर बेहत बेबाक अंदास में अपनी बात रखी है कंगना का कहना है कि वो सर कटा सकती है लेकिन सर जुका नहीं सकती इसके साथ ही कंगना ने अपने इस हालिय बयान में कहा है कि वो अपने सिधानतों से कभी समझोता नहीं करेंगी पहले तो आप गंगना का ये ट्वीट देखिए जिसमें उन्होंने लिखा है कि मैं एक छत्रानी हूँ, सर कटा सकती हूँ लेकिन सर जोका नहीं सकती राश्टर के सम्मान के लिए हमेशा आवाज बुलन करती रहोंगी शचत्रानी कंगना अपने स्ट्वीट के जरीए ये कहना चाह रही है कि वो राश्टर के सम्मान के लिए हमेशा आवाज बुलन करती रहेंगी बुराई के खिलाफ बोलने के लिए सर कटा सकती हैं लेकिन सर जोका नहीं सकती वो गलत के खिलाफ हमेशा बोलती रहेंगी फिर चाहे कुछ भी हो अपनी इन बातों के जरिये कंगना ने उन लोगों को फटकार लगाई है जो उन पर निशाना साथ रहे अब चली बताते हैं आपको कंगना ने ये ट्वीट क्यों किया दर असल बीते मंगलवार को जया बच्चन द्वारा बॉलिवुड में ड्रक्स का मुद्दा उठाये गया था जिसके बाद सही कई सितारे दो भागों में बटे नजर आ रहे हैं एक तरफ कुछ स्टार्स जैसे स्वराभासकर, कामया पंजाबी, सोनम कपूर और उर्मिला मातोंकर उनका साथ दे रही हैं तो वहीं जो जया बच्चन के बयान से खुश नहीं है और बच्चन परिवार की आलोचना कर रहे हैं पूरी जानकारी के लिए आप जया बच्चन के उस बयान को सुनिये जो उन्होंने कंगना पर कटाक्ष करते वे संसद में दिया था मेरा कहना ये हैं अटरेंबनी इसे आप अपर कॉंट गार्टेंट गार्शाचन के फ़ेंटर के लिए जो याटाड प्लाट पन इसे जो प्वेली जो नहीं है आज नहीं हैं उसे फिर फ़लो भॉगज़ एक प्रफ सक्यूल ये अट बवन्स नन्वेड कर दोड का। बेड उन्वें इलैंओं इलैंग कि व्र फ्र sulph। इलैंग का लेश्य कुछ बन सकते हैं in the entertainment industry who are some of the highest taxpayers, they are still being harassed all kinds of promises are being made to entertainment industry but never ever kept. Sir, I get very worked up and very emotional, I have too many things to say but you are not giving me enough time and opportunity to speak Sir, I think the government must stand by the entertainment industry because the entertainment industry always comes forward to help the government in whatever good work that the government takes up. They come and speak for them, they support them. If there is a national calamity, they come forward they give money, they give their services. I think that it is very, very important that the government must support this industry and not kill it just because there are few people you cannot tarnish the image of the entire industry. This industry brings international name and recognition also apart from the political people. I was really embarrassed and ashamed that yesterday one of our members in the Lok Sabha spoke who is from the industry against, I am not taking a name against the film industry. It is a shame. Thank you ma. I need the protection, the industry needs the protection and support of the government. Thank you. Thank you.